नमस्कार, मैं Saurabh Mishra स्वागत करता हूं आप लोग का अपने यूट्यूब चैनल E Gurukul में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करूंगा the Asiatic Society institution Kolkata में जो असिस्टेंट Librarian की वैकेंसीज आई हुई हैं उनके बारे में। आ, बहुत ही पुराना, बहुत ही प्रोमिनेंट इंस्टीट्यूट है आ, Kolkata में ये the Asiatic Society institute establish हुआ है। वहाँ पे आ, ये वैकेंसीज़ आई हुई हैं। वैसे तो बहुत सारी कैटेगरीज़ में वैकेंसीज़ आई हैं, वेबसाइट पे मैंने चेक किया इनके, बट हमारा जो मेनली फोकस रहेगा वो लाइब्रेरी साइंस की वैकेंसीज़ को लेकर रहेगा। किस तरह से आपको फॉर्म अप्लाई कर सक करना है, किस तरह से करेंगे, क्या-क्या डॉक्यूमेंटेशंस प्रोसेस आपको फॉलो करने पड़ेंगे ऑनलाइन ऑफलाइन, या कौन-कौन से स्टूडेंट्स इसके लिए एलिजिबल हैं, क्या-क्या मेन कैटेगरीज हैं, इन सब चीज़ों के बारे में आप लोग से इस वीडियो में बात करने वाला हूँ। तो चलिए चलते हैं वेबसाइट पे चेक करते हैं। मैं आप लोग को दिखाता हूँ वेबसाइट पे कैसे आप लोग जाके फॉर्म डाउनलोड करेंगे, उसको कैसे भरना है, कहाँ स्पीड पोस्ट करना है, ये सारे प्रोसेस आपको मैं दिखाता हूँ। आइए चलते हैं वेबसाइट चेक करते हैं और वहाँ से डिटेल्स हम लोग देखेंगे। सो फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं हम लोग Asiatic Society की वेबसाइट पे आ चुके हैं। नेशनल इंपॉर्टेंस का जो इंस्टीट्यूशन है उसको डिक्लेयर किया गया है इस इंस्टीट्यूशन को पार्लियामेंट के एक्ट के द्वारा। ठीक है, आप यहाँ पे आएंगे वैकेंसीज़ के सेक्शन में तो आपको ये पीडीएफ मिलेगा डाउनलोड होने के लिए। मैंने इसको पहले से ही डाउनलोड कर रखा है। आइए देखते हैं कौन-कौन सी डिटेल्स हम लोग को मिलेंगी इस वैकेंसीज़ के बारे में। The Asiatic Society foundation 1784 बहुत पुराना इंस्टीट्यूशन है। मैंने आपको पहले बताया ये नेशनल इंपॉर्टेंस का इंस्टीट्यूट डिक्लेयर कर दिया गया है एक्ट ऑफ Parliament के द्वारा, जो ministries of culture government of India के अंडर में काम करता है। वैकेंसी का नोटिस है, ये नोटिस नंबर आप यहाँ पे देख सकते हैं और ये डेट आपको एट्थ ऑफ अक्टूबर 2021 को ये वैकेंसी डिक्लेयर हुई थी। तो सबसे पहली वैकेंसी आई है वो है assistant librarian group B post, non ministerial post है। दो वैकेंसीज हैं, वन है अनरिजर्व कैटेगरी जनरल स्टूडेंट्स के लिए और एक रिजर्व है अदर बैकवर्ड कास्ट के लिए। पे से पे स्केल आपको सेवन्थ पे लेवल का मिलेगा, सेवन्थ पे कमीशन के द्वारा। एज लिमिट आपकी थर्टी टू ईयर्स है। Mode of recruitment direct recruitment है, मतलब कोई एग्ज़ाम या किसी तरह का कोई एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं होगा, आपको डायरेक्ट इंटरव्यू के द्वारा रिक्रूटमेंट यहाँ पे मिलेगा। जो क्वालिफिकेशन है master degree in any discipline, आप किसी भी जो इसकी कुछ क्वालिफिकेशन है उसमें सबसे पहली जो शर्त ये रखी गई है कि आपके पास एक मास्टर डिग्री होनी चाहिए किसी भी डिसिप्लिन की, चाहे वो एमए हो, चाहे बी एम कॉम हो या फिर किसी और डिसिप्लिन की वैकेंसी हो। और उसके साथ साथ एमए के साथ साथ आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए लाइब्रेरी साइंस की। ठीक है, या तो वो डिग्री हो bachelor degree in library and information science या इंफॉर्मेशन साइंस की या डॉक्यूमेंटेशन और एनी इक्विवेलेंट प्रोफेशनल डिग्री। ठीक है, जो डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड कोई वैकेंसीज होती हैं उनके बारे में। ठीक है, ये आपको यहाँ पे असिस्टेंट Librarian की वैकेंसीज की जो डिटेल्स थी वो। और कुछ और वैकेंसीज हैं यहाँ पे, जैसे लोअर डिविजनल क्लर्क की है, नाइन वैकेंसीज आई हुई हैं। ठीक, बाइंडर के लिए है एक वैकेंसी पोस्ट है, जूनियर अटेंडेंट के लिए यहाँ पे पांच वैकेंसीज हैं। आप देख सकते हैं ये पीडीएफ आपको वेबसाइट से डाउनलोड हो जाएगा। कोई और ऐसा फ्रेंड जो इन क्वालिफिकेशंस को फुलफिल करता हो, आप उसके साथ ये वीडियो शेयर कर सकते हैं, उसके साथ ये पीडीएफ शेयर कर सकते हैं। ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस जो कैंडिडेट्स के लिए हैं वो वहाँ पे, वो मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ। आप ये एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं कहाँ से, W W W dot Asiatic Society Kolkata dot O R G से, ठीक है। मैंने आपको अभी वेबसाइट दिखाई थी, ये फॉर्म यही है फॉर्म, ठीक है। मैं आपको नीचे दिखाऊंगा अभी क्या क्या बातें ध्यान रखनी है। Application for duly completed in the all respect with attested copy. आपको अपनी जितनी भी सर्टिफिकेट्स हैं वो अपने आप को सेल्फ अटेस्ट करा के यहाँ पे भेजने हैं। क्या लगेगा इसमें, डेट ऑफ बर्थ, मतलब डेट ऑफ बर्थ का जो आपका सर्टिफिकेट हो वो, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जितने भी हों, आपके पास कोई अगर एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, एक्सपीरियंस का सर्टिफिकेट हो या आपके कोई कास्ट का सर्टिफिकेट हो, ये आपको भेजने हैं। कहाँ पे, the general secretary the Asiatic Society one Park Street Kolkata seven triple zero one six. कैसे भेजना है, स्पीड पोस्ट कर सकते हैं या कुरियर कर सकते हैं, या तो स्पीड पोस्ट होगा या कुरियर होगा। ओनली लिखा है, इसका मतलब अगर आप किसी और मेथड से भेजेंगे तो ये एक्सेप्टेबल नहीं होगा। और जो भेजने का एड्रेस है वो मैं आपको बताया अभी, द जनरल सेक्रेटरी, आप जो लिखते हैं ना टू, टू के बाद आप लिखेंगे the general secretary Asiatic Society, the Asiatic Society one Park Street Kolkata seven triple zero one six, ठीक है। और जो सबसे ऊपर आप लिखते हैं कि ये किसके लिए है, जो एनवेलप में आप लिखेंगे वो लिखेंगे application for the post of, और आप कोई भी पोस्ट, सपोज आप इसके लिए अप्लाई कर रहे हैं तो ये नाम लिखेंगे, इसके लिए कर रहे हैं तो ये लिखेंगे, और अगर आप असिस्टेंट Librarian के लिए कर रहे हैं तो ये लिखेंगे आप, ठीक है। इसके बाद आपको लिखकर वैकेंसी अगेंस्ट नोटिस नंबर, या आप नोटिस नंबर भी वहाँ पे लिखेंगे, डेटेड जो डेट आई है वो भी लिखेंगे। इसकी जो लास्ट डेट है वो पहुँचने की उस एड्रेस पे वो है thirtieth November two thousand twenty one eighteen hours तक, ठीक है। ये कुछ आपकी डिटेल्स थी, बाकी चीज़ें नॉर्मल हैं वो आप पढ़ सकते हैं। हाँ, इसमें जो आपका सिलेक्शन होगा वो कैसे होगा, ये शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे, ठीक है। शॉर्टलिस्टिंग होगी मतलब आपके पास जो भी इनके पास वैकेंसीज जाएगी, एप्लीकेशंस जाएंगे, उसमें से ये शॉर्टलिस्ट करेंगे कि कितने नंबर ऑफ कैंडिडेट्स को हमें लेना है, कितने कैंडिडेट्स को नहीं लेना है, किन की क्वालिफिकेशंस मैच करती है, कितनी डिज़ायरेबल जो क्वालिफिकेशन अगर ये लोग कोई लगाते हैं तो वो चीज़ें होंगी। शॉर्टलिस्टिंग करने के बाद एक इंटरव्यू का प्रोसेस ये लोग फॉलो करेंगे और वैकेंसी क्लियर हो जाएगी, ठीक है। ये कुछ बेसिक डिटेल्स थी, ये पीडीएफ आपको यहाँ पे देखने को मिल सकता है। अब आप यहाँ देखेंगे एप्लीकेशन फॉर्मेट, ये आपका एप्लीकेशन फॉर्मेट है, रेफरेंस नंबर यहाँ पे लिखा है, ठीक है, डेट लिखी हुई है, यहाँ पे आप अपनी एक फ़ोटो लगाएंगे, ठीक है, क्योंकि देखिए अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग उन्होंने फॉर्म पहले से ही बना रखा है। देखिए जैसे अगर आप असिस्टेंट Librarian के लिए करते हैं तो आपको ये पेज नंबर थ्री थ्री के बाद ये पेज नंबर फोर है, पेज नंबर फोर पे है, पेज नंबर फोर का फॉर्म आपको भेजना है। यहाँ पे अपना नाम लिखेंगे, name and in block letters, husband और father name, nationality, date of birth, किस कैटेगरी में आप रिजर्व हैं वो आप लिखेंगे, मेल फीमेल का एड्रेस, यहाँ पे एड्रेस मेंशन करेंगे with pin code, phone number आप देंगे अपना, यहाँ पे ईमेल एड्रेस लिखेंगे, आधार कार्ड ये ऑप्शनल है, आपकी जो भी एकेडमिक क्वालिफिकेशन है, name of the examination pass, year of passing, board और यूनिवर्सिटी, डिवीजन, क्लास, ग्रेड, ये सब चीज़ें आप यहाँ पे मेंशन करेंगे। प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन कोई हो तो यहाँ पे, कोई एक्सपीरियंस आपके पास हो वो चीज़ें यहाँ पे मेंशन करेंगे। कोई और अदर इन्फॉर्मेशन वो यहाँ पे डिक्लेरेशन आप पढ़ेंगे, ठीक है। सिग्नेचर यहाँ पे सिग्नेचर करेंगे, डेट, प्लेस और क्या क्या चीज़ें आपको इनक्लोज करनी है, certificate in support of date of birth, attested copy, ठीक है, certificate in support of caste, caste की आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं, एक्स सर्विसमैन हैं, तो वो चीज़ें यहाँ पे। Certificate for the marksheet of all examination, जितने भी आपके एग्जामिनेशंस हैं आपने पास आउट किए हैं वो वो सेल्फ अटेस्टेड करके। सर्टिफिकेट ऑफ प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन, वो चीज़ें यहाँ पे, आधार कार्ड अगर अवेलेबल है तो वो भी अटेस्ट करके भेजेंगे, और अगर एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट कोई हो तो वो चीज़ें। तो ये सारी चीज़ें आपको अपने इस फॉर्म के साथ, ये जो मैंने आपको ऊपर फॉर्म दिखाया है, इनके साथ आपको भेजना है। ओके, ये देखिए, अगर आप कोई दूसरा फॉर्म जैसे लोअर डिविजनल क्लर्क का फॉर्म भरते हैं तो आप ये फॉर्म भरेंगे यहाँ पे, ठीक है। कोई स्टूडेंट अगर इस वीडियो को देख रहा है और ये वाला फॉर्म भरना चाहता है तो उसको पेज नंबर सिक्स, ये देखिए मैं पेज नंबर सिक्स पे हूँ अभी, ये तो पेज नंबर सिक्स का फॉर्म उसको भरना होगा अगर वो भरना चाहता है लोअर डिविजनल क्लर्क का। इसी तरह से अगर वो भरना चाहता है फॉर्म बाइंडर का तो वो पेज नंबर एट का फॉर्म, ये फॉर्म प्रिंट आउट करके ये जितनी डिटेल्स हैं ये भेजेगा। ऐसे ही एक फॉर्म लास्ट जो जूनियर असिस्टेंट का बचा है ये, इसके लिए यहाँ पे।
सो फ्रेंड्स, आपने देखा एक जो Asiatic Society में असिस्टेंट Librarian की वैकेंसी थी उसके बारे में मैंने आपको ये डिटेल दी। कोई और डाउट हो, कोई और पॉइंट अगर आप मिस आउट कर रहे हो कि सर ये चीज़ मुझे क्लियर नहीं हुई कैसे करना है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में उसको बोल सकते हैं, मैं वहाँ पे आपको ज़रूर उसका रिप्लाई करूँगा। और भी ऐसी वीडियोस के लिए और भी ऐसी वैकेंसीज डिटेल्स के लिए आप इस इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, अपने फ्रेंड लोग के साथ शेयर कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।